इम्पैक्ट प्लेयर का जो रूल आया है आईपीएल में उसका बैंड किस तरह से बज रहा है इसके बारे में। उसके बाद क्रिकेट को किस तरह से अनिश्चितताओं का खेल कहा जाता है और वो आज फिर से एक बार किस तरह से साबित हुआ वो भी मैं आपको बताऊंगा। और कुछ आज के जो मैच है Mumbai Indians versus Royal Challengers के बीच के कुछ फैक्ट या फिर आपको रिकॉर्ड कह सकते हैं, ये मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। तो दोस्तों अंत तक बने रहिए, वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। चलिए दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं कुछ मुंबई इंडियंस वर्सेस जो रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बीच जो मैच है उसके फैक्ट यानी कुछ स्टैट्स यानी रिकॉर्ड्स के बारे में। तो सबसे पहले अगर बात कहूँ तो मुंबई इंडियंस जैसे बड़ी टीम लगातार ग्यारहवीं बार, जी हाँ दोस्तों लगातार ग्यारहवीं बार सीजन का फर्स्ट मैच हारती आई है। इसके बाद आरसीबी ने लास्ट सिक्स मैचेस में मुंबई इंडियंस को पांचवी बार हराया, यानी एक ही बार मुंबई इंडियंस यहाँ पर उनके साथ जीत पाई है। अगर बात करें तो एम एम चिदम्बर चिन्नास्वामी स्टेडियम पर ग्यारह अटेम्प्ट्स में आरसीबी एमआई को सिर्फ और सिर्फ तीन बार ही हरा पाई है। इसमें से आज का एक मैच है और 2013 में दो रन से हराया था और 2018 में 14 रन से मुंबई को हराया था आरसीबी ने इस स्टेडियम पर। बात कर लेते हैं दोस्तों highest opening partnership versus MI in IPL. IPL में अभी तक मुंबई इंडियंस के खिलाफ वो जो ओपनिंग पार्टनरशिप रही है दोस्तों सबसे ज़्यादा वो रही है एडम गिलक्रिस्ट और वीवीएस लक्ष्मण के बीच 155 not out DY Patil stadium पर 2008 में। नंबर दो की बात करूं तो डेविड वार्नर और रिद्धिमान शाह के बीच रही है एसआरएच के खिलाफ शारजा 2020 में। अगर बात करें तीसरे नंबर की पार्टनरशिप की तो महेला जयवर्धने और वीरेंद्र सहवाग के बीच हुई थी दिल्ली कैपिटल्स के लिए यहाँ पर दिल्ली में 2013 में। और ये अब विराट कोहली और फाफ डुप्लेसिस ने ये चौथे नंबर की पार्टनरशिप की है 148 रन, जो कि मुंबई के खिलाफ सबसे बड़ी ओपनिंग पार्टनरशिप है दोस्तों। दोस्तों ये तो हुए रिकॉर्ड्स के बारे में। अब बात कर ले इम्पैक्ट प्लेयर का किस तरह से बैंड बज रहे हैं दोस्तों। अभी तक जो मैचेस हुए हैं इसमें ज़्यादातर टीमों ने गेंदबाजों को इम्पैक्ट प्लेयर के रूप में लिया है। यहाँ पे सबसे पहले तुषार देशपांडे को सीएसके ने लिया था, उसको 3.2 ओवर में इक्यावन रन पड़े थे। उसके बाद ऋषि धवन की बात करूँ तो एक ही ओवर दिया गया, उनको पंद्रह रन पड़े थे। उसके बाद नवदीप सैनी की बात करूँ तो सिर्फ दो ओवर में चौंतीस रन पड़े दोस्तों। और आज मुंबई के जे जेसन बेहरनडॉर्फ की बात करूँ तो तीन ओवर में सैंतीस रन पड़े दोस्तों। तो कुल मिला के काफ़ी खराब जो डिसीजन रहे गेंदबाजों को जो इम्पैक्ट प्लेयर के रूप में लाना। अभी तक चार गेंदबाजों को यूज़ किया गया है, चारों को काफ़ी मार पड़ी है दोस्तों। कुल मिला के इन्होंने मतलब सभी इम्पैक्ट प्लेयरों ने मिलकर 3.2 ओवर में एक सौ सैंतीस रन दिए हैं, एक ही विकेट उनको मिल पा रहा है और उनकी इकोनॉमी चौदह पॉइंट अड़सठ की रही, यानी साढ़े चौदह से भी ज़्यादा की रही है। अब बात कर लेते हैं थोड़ी मैच के बारे में दोस्तों। जैसे कि आपको पता है मुंबई और आरसीबी के बीच जो मैच था तो शुरुआत में मुंबई को काफ़ी झटके लगे। उसके पहले तो तीन विकेट बीस रन पर ही गिर गए थे, चौथा विकेट भी अड़तालीस पर गिर गया था। उसके बावजूद मुंबई इंडियंस के कुछ जिगरबाज प्लेयरों ने काफ़ी शानदार कमबैक कराया मुंबई का, जिसमें तिलक वर्मा का नाम लेना ज़रूरी है। छियालीस गेंदों में चौरासी रन बनाए दोस्तों। इसके अलावा ज़्यादा कुछ किसी ने खास नहीं किया, लेकिन इस तिलक वर्मा के पारी की वजह से मुंबई इंडियंस एक सौ इकहत्तर तक पहुंचने में कामयाब रही। अब ऐसा लग रहा था कि मुंबई इंडियंस काफ़ी हद तक यहाँ पर फाइट बैक करेगी और यहाँ पे हो सकता है मैच भी जीत जाए, लेकिन विराट कोहली और यहाँ पे फाफ डुप्लेसिस के मन में कुछ और ही चल रहा था। उन्होंने ज़बरदस्त ओपनिंग साझेदारी कर दी और 148 रन पर उनका पहला विकेट गिरा और मुंबई को पूरी तरह से बैकफुट पर ढकेल दिया। यहाँ पर विराट कोहली उनचास गेंदों में बयासी रन बनाकर छः छक चौके और पाँच छक्कों की मदद से एक सौ सड़सठ के से भी ज़्यादा के स्ट्राइक रेट से नॉट आउट रहे। तो वही फाफ डुप्लेसिस ने तिरयालीस गेंदों में तिहत्तर रनों की ज़बरदस्त पारी के लिए, जिसमें उनके छः छक्के और पाँच चौके शामिल थे और एक सौ उनहत्तर पॉइंट सतहत्तर के स्ट्राइक रेट से ये उन्होंने बल्लेबाजी की है। हालांकि दिनेश कार्तिक जीरो पर आउट हुए, लेकिन मैक्सवेल ने आते ही तीन गेंदों में दो छक्के लगाकर 400 से के स्ट्राइक रेट से बारह रन बनाए। तो इस तरह से यहाँ पर आरसीबी ने ये मैच काफ़ी तूफानी अंदाज में अपने नाम कर लिया है। तो I hope दोस्तों आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye.